वेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल मैं हूँ नई दिली इंडिया से डॉक्टर विजयन गोविंदा गुपता एक जैडेस्थार सर्कॉम्सिजन सर्टिफाइड स्पेशलिस्ट इस जैडेसर चॉर्टिफाइड जैडेसर बायो मेडिकल चाइना तो मैं न्यू डेली इंडिया में जैडेसर सर्कॉम्सिजन अपने पेशन्स को प्रवाइड करता हूँ और जो आज का वीडियो टॉपिक है वो यह है कि जैडेसर सर्कॉम्सिजन जब तो कर लिया पर फ्रेंडलम का क्या अगर आपने मुझ से जैडेसर सर्कॉम्सिजन करवाया है और आप उसे satisfied है जो कि आप होंगे तो आप ज़रूर इस comment section में अपने comment छोड़िये ताकि आगे वाले आने वाले patients के doubts भी clear हो सके पर इस वीडियो में बात करूँगा है कि ZSR circumcision and frenulum एक बहुत common misconception जो फिलाया जा रहा है वो यह है कि ZSR circumcision के during frenulum को manage नहीं किया जाता इस कारण से patient की problem पूरी solve नहीं होती पर let me tell you कि ZSR circumcision is the only way in which हम circumcision में एक ही surgery में आपका फाइमोसिस और आपकी frenulum की problem दोनों को एक साथ solve कर सकते है frenulum क्या है, tight frenulum क्या है, फाइमोसिस क्या है, इनकी क्या treatments है, इनके क्या क्या positive और negative effects है, इसके बारे में मेरे बहुत सारे videos है दिये गए links पे जाके playlist को जरूर देखिए, मैंने बहुत detailed में हर टॉपिक को solve किया है मैं इस video में कोई भी penis की photo या frenulum की photo नहीं डालना चाहता है, यूट्यूब आजकल penis की photo देखते ही, वीडियो को ban करती है इस कारण से मैंने अपने सारे results को अपने website पे collate किया है, तो आप मेरी website पे जाके सारे patients के pre-operative, healing phases, post-operative की photos देख सकते हैं लिंक्स मैंने नीचे आपके description में भी दिये है, लिंक्स मैंने आपको tag में भी दिये है तो आप ज़रूर जाके अपनी तसली से देखिए कि surgery के पहले एक penis की क्या हलती, surgery के बाद penis की क्या हलत है और आप 3 या 6 मेने बाद penis कितना improve हो गया है तो जड़े सार circumcision में circumcision तो होता ही है और friendalum को भी साथ में manage करते हैं अगर आप जानते हैं अभी तक आपनी वीडियो देखा होगा तो penis के जो तीन पार होते हैं एक होता है glance, glance होता है जो आगे आपका जो link mund है उसके ओपर होती है skin जिसको हम लोग four skin बोलते हैं और four skin से penis के छे तक एक pipe या एक छोटी सी seal होती है जिसको हम लोग friendalum बोलते हैं नौर्मली फाइमोसिस में दोनों चीज़े रिंग टाइट होती है प्लस friendalum short होता है इस कारण से skin पिछे जाती नहीं है और सारी problems होती है तो अगर आप fiveosis में सिरफ four skin निकाल देंगे और friendalum को manage नहीं करेंगे तो भी solution नहीं है और अगर आप सिरफ friendalum manage कर लोगे और ring को manage नहीं करोगे तो भी solution नहीं है तो अगर fiveosis and tight friendalum का complete treatment या complete solution चाहिए तो यह अनिवारिया है कि ring को भी खुला जाए excessive पतली skin या excessive tight skin को भी निकाला जाए और जो friendalum है उसको भी elongate किया जाए तो जड़ेसरर circumcision के साथ हमेशा friendaloplasty होती ही होती है तो friendaloplasty भी दो तरीके से कर सकते है एक होता है pre circumcision एक होता है post circumcision तो कई बार अगर suppose friendalum बहुँट tight नहीं है तो हम ZSR device fire करने के बाद circumcision होने के बाद friendalum को खोलते है और friendaloplasty करते है अगर suppose friendalum बहुँट tight है और वो allow नहीं कर रहा हमारी ZSR के अंदर के anvil को sit करने में तो हम pre circumcision भी friendaloplasty करते हैं सबसे पहले friendalum को हम laser welding से या कौर्टी से खोल कर space बना कर firing करते हैं firing करने के बाद जो remaining friendalum के edges है उन edges को साथ में seal करते हैं अब friendaloplasty में doubt होता है कि पूरी surgery stitchless है तो friendaloplasty stitchless क्यों नहीं है तो ZSR circumcision की friendaloplasty stitchless ही होती है usually अगर आपका friendalum बहुत लंबा कर दिया गया है तो हो सकता है कि एक टाका लगे पर usually आजकल हम टाके नहीं लगाते हैं हम जो दोनों edges हैं उनको laser weld करकर पास में लाकर छोड़ देते हैं और वो अपने आप 10-15 days में heal हो जाते हैं अगर टाका लगाने भी पड़ा अगर suppose हम friendaloplasty करते हैं और टाका लगा भी देते हैं तो वो टाका भी normally monocryl लगता है वो normally 8-9-10 दिन में घुलके निकल जाता है कुछ टाके को निकालने के ज़रूत नहीं पड़ती है और क्योंकि हम monocryl 5-0 यूज़ करते हैं तो इतना बारीक टाका है कि उसका को निशान नहीं पड़ता है तो आफ्टर circumcision आपको तीनों चीजों में आराम आएगा आपका जो फोर स्किन टाइट है वो लूस हो जाएगा तो आपका फोर स्किन आराम से आगी पिछी जाएगा आपको धूने में उसको साफ करने में आ कोई लिक्विड निकलता है डिस्चार्ज इचिंग यह सारी फॉल्म हो जाएगी तो जड़ेशार circumcision एक तरीका है जिससे हम तीनों प्रॉब्लम्स ग्लांस की इचिंग रेडनेस बलन नाइटेस पेन आपका फ्रेनलम की टाइटनेस एस वेल एस फोर स्किन की टाइटनेस इचिंग, कटेंग, ब्लीडिंग इन सब को एक ही साथ में सॉल्व कर सकते हैं मैंने अभी तक जड़ेशा circumcision के 5000 से ऊपर केस ऑपरेट की है तो मैं अभी जड़ेशा circumcision का सबसे हाइस वॉल्यूम सर्जन हूं इंडिया में मेरे पास जड़ेशा circumcision authorized तरीके से आता है जिसको properly approved तरीके से आता है इस कारण से ये circumcision जो है बहुत सेफ है प्लस इस सर्जरी में क्या-क्या parts है क्या-क्या components है कैसे होती है कैसे schedule करते है इसके बारे में मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है जिनको आप लिंक में देख सकते हैं अगर आप जड़ेसार चाहते है कराना और आप सोच रहे है कि ये कैसे होगी तो ये नया वीडियो डाला है इसको ज़रूर देखिए इस surgery को कराने वाले patients extremely satisfied है इनके क्या results है क्या reviews है वो आने वाली वीडियो है प्लस मेरे दिये गए link पे मेरे website पे इनको देख सकते हैं और इस वीडियो को अगर आपको पसंद आ सकते हैं इमेल कर सकते हैं तो मैं आपके लिए 24-7 अविलेबल हूँ आपकी प्री ऑपरेटिव ऑपरेटिव और पोस्ट ऑपरेटिव हेल्प करने के लिए तो अगर आप एक रहाना चाहिए और मैं यह बादा बोल रहा हूं कि मैंको यह last minute को एंड कैसे करें तो एंडिंग लिखिये मैं अपने वीडियो में उन कमेंट्स को जरूर इंकॉपरेट करूगा थांक यू फू लिसनिंग टेक केर बाई